जय हिंद दोस्तों, ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। आज हम बात करेंगे CISF TRADESMAN के पेपर्स के बारे में, जो जीके जीएस के 1 से 25 क्वेश्चन हमने लेकर आए हैं मॉडल सेट के, जो हम आज बात करने वाले हैं। तो जैसे कि आपको पता अब लग गया होगा, मेरे वीडियो में मैं पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया हूं कि आपका CISF TRADESMAN का एग्ज़ाम डेट शो हो चुका है और कब से एडमिट कार्ड आने वाला है ये भी डेट आपको बता दिया गया है। अगर आपने वे वीडियो नहीं जाकर देखे हैं तो ज़रूर जाकर देख लीजिए, यही वीडियो का लोगो लगा है, आपको जाकर ज़रूर देख लीजिए। CISF constable tradesman admit card 2021, जल्दी से जाकर आप होम पेज पर देख लीजिए, यही पेज लगा हुआ है और आपको देखकर अंदाज़ा लग गया होगा कि, कि आपका एडमिट कार्ड भी जारी होने वाला है। आपको यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि हमें आपको इसमें भी दिखला दूँ कि ये लेटर संख्या आपको 14/2/2021 को ही जारी कर दिया गया है। तो फ्रेंड, इसकी वीडियो आप सबसे पहले जाकर देख ले, उसके बाद ये रिटर्न वाला वीडियो को देखें। आइए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं और ले चलते हैं इसकी हर एक एक, एक छोटी बड़ी खबर की ओर। तो और इसमें आपको जीके जीएस के पूरे 25 क्वेश्चन करवाएंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो शुरू से करने से पहले हम आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं। भारतीय होने के नाते हम एक रिक्वेस्ट करते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखे। आइए हम मिलकर जय हिंद लिखते हैं, जय हिंद। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और फ्रेंड, सबसे पहले हम बता दें आपको क्वेश्चन नंबर 1 आपको जहां दिख रहा होगा क्या है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी। कौन सी भाषा थी? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जैसे ही आपको ऑप्शन आपको दिख गया तो सबसे पहले क्या करना है, अगर आपको आंसर पता है तो इसका राइट आंसर एक लिख कर आप इसका बता सकते हैं कि राइट आंसर ए होगा कि बी होगा या सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट करके आपको बताना होगा। इससे क्या होगा कि आपके जो आने वाले क्वेश्चन होंगे उसके कैप्चर करने की क्षमता आपको बढ़ेगी। तो चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी। कौन सी भाषा थी? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फारसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, विजयनगर किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा 3 नंबर, किस मुगल शासक ने 2 बार शासन किया? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Humayun. Humayun ने मुगल शासक के 2 बार शासन किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। चौथा नंबर, भारत में बीबी का मकबरा स्थित है, कहाँ स्थित है ये बताना है आपको। ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, औरंगाबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा पांचवें नंबर है, संविधान सभा का पहला सत्र शुरू हुआ था, कब हुआ था ये बताना है हमको। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। आपके पास कुछ समय रहते हैं, जरूर कमेंट करके बताएं, राइट आंसर जरूर बताएं। चलिए हम बताते हैं इसका right answer option number B, sorry option number B, 9 दिसंबर 1946 को आपका ये पहला सत्र शुरू हुआ था, 9 दिसंबर 1946 को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय सदन में कितने सदन होते हैं? सॉरी, भारतीय संसद में कितने सदन होते हैं? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। भारतीय सदन में, संसद में दो सदन होते हैं। Option number B is right answer, एक लोकसभा एक राज्यसभा। ये नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा सातवां नंबर है। सातवां नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया? फर्स्ट बार शासन, राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा 20 जून 1951 को सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। इसका right answer option number B. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा आठवां नंबर, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं आंसर आप। सबसे इंपॉर्टेंट यही चीज़ हमने आपसे बोले हैं कि आपको जो क्वेश्चन आ रहा है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। स्वच्छ भारत मिशन योजना कब प्रारंभ किया गया? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन योजना का प्रारंभ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा 9 नंबर, पागल कुत्तों, कुत्ते के काटने से कौन बीमारी होती है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, rabies. Next अगला क्वेश्चन हमारा, इसको आंसर तो आपको कंपलसरी बताना चाहिए कि अगर आप फौज की तैयारी करते हैं तो ये छोटी सी जानकारी आपको नहीं याद है तो आपको पढ़ाई में कमज़ोर है, अभी और आपको मेहनत करना पड़ेगा। भारतीय सेना दिवस किस दिन को मनाया जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 15 जनवरी को मनाया जाता है भारतीय सेना दिवस। प्लीज़ मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, ये हमारे वीडियो पर कम से कम 1000 लाइक जाना चाहिए, इसलिए लाइक ज़रूर कर दे। हम ज़्यादा नहीं बोल रहे हैं, हमको 1000 लाइक चाहिए बस। चलिए आगे की ओर चलते हैं। 1 लाख सब्सक्राइबर में 1000 लाइक कोई ज़्यादा नहीं होता है, प्लीज़ लाइक कर। चलिए अब सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऑस्ट्रेलिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, चिल्का झील कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट आप बताइए। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Orissa. Chilka झील उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगर आप बिहार से हैं तो आपको तो ये पता ही होगा कि बिहार की राजधानी क्या है। अगर आप बिहार से और कहीं राज्यों से बिलोंग करते हैं तो आपको ये जानना अनिवार्य है। चलिए बिहार की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, संसद के ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Rajya Sabha. Next question को चलते हैं। मानव के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1350 ग्राम। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा, श्रीलंका की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कोलंबो। चलिए नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रधानमंत्री का चुनाव होता है, कैसे होता है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा के सदस्यों द्वारा। इसका right answer option number A. Next और अगले क्वेश्चन को चलते हैं।
भारत और चीन का युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ बासठ में आपका ये युद्ध हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में। Option number B right answer. Next question को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष का लंबा दिन कौन सा है? मतलब सबसे बड़ा कौन सा दिन है वर्ष, भारतवर्ष के लिए बात कर रहा है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा 21 जून। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, चुनाव आयोग के मुख्यालय हैं कहाँ स्थित है, ये बताना है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दिल्ली। चुनाव आयोग के मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। स्वर्ण मंदिर कहाँ है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, जल्दी से बताइए राइट आंसर इसका। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Amritsar. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं, 22 नंबर, कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है कौन सा है? कार्बन का सबसे शुद्ध रूप ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हीरा। चलिए नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन को चलते हैं। उष्मा का मुख्य स्रोत है कौन सा है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सूर्य। उष्मा का सबसे ज्यादा स्रोत करने वाला अभी तक का सूर्य है। चलिए नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा, सबसे हल्का तत्व है कौन सा है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, वायु में कितने परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा है? इसका कमेंट करके आपको ही आंसर बताना है, इसलिए कि बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इससे इजी क्वेश्चन आपको तो नहीं पता होगा कि भा जो हमारे वायुमंडल में नाइट्रोजन की जो कितनी परसेंट, परसेंट है, ये आपको बताना है। जल्दी से फास्ट कमेंट करके तो पहले बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा 25 का। जल्दी जल्दी से जल्दी कमेंट करिए, सबसे फास्ट कमेंट आपको करना होगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा 78%, option C is right answer. तो फ्रेंड आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी धन्यवाद, और आपको इसी तरह के वीडियो चाहने के लिए आपको पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है और बेल आइकन भी दबा लिए हैं तो आपको सबसे पहले अपडेट मिल जाएगा। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो और आपका सिलेक्शन सबसे पहले।